Hello students, we are doing our written work of first chapter of class first English, which is which one is a happy child. तो हम अपना हैप्पी चाइल्ड का रिटन वर्क कर रहे हैं। तो हमने पेज नंबर थ्री अपना कंप्लीट कर लिया था। How do you feel draw and say say तो ये हमने कर लिया था। When you get new dress तो आपको कैसा होते हो? आप हैप्पी होते हो। और व्हेन यू गेट हर्ट तो आप सैड होते हो। When you share your things तो आप हैप्पी होते हैं। And when you are ill आप सैड होते हो। तो ये हमने कर लिया था। इससे आगे हम आज करेंगे। Turn the page open the page number four now D R A W draw draw means खींचना, बनाना। L I N E S lines lines means पंक्ति। F R O M from from means से। T H E the the means the. H O U S E house house means घर। T O to to means को। T H E the the means the. P E O P L E people people means लोग। P E O P L E people people means लोग। W H O who who means कौन। L I V E live live means रहना। I N in means मैं। Y O U R your your means तुम्हारा। H O M E home home means घर। Draw lines from the house to the people who live in your home. अब आपको जो लोग आपके घर में रहते हैं उनसे घर तक क्या करनी है, लाइन खींचनी है। अब घर से लेकर उन लोगों में आपको लाइन खींच के ले जानी है, ऐसे करके जो लोग आपके घर में आपके साथ रहते हैं, ठीक है। तो ये देखो हाउस, यहाँ पर ये माय होम, ये घर बना हुआ है, एक हाउस की पिक्चर बनी हुई है और यहाँ पर पीपल हैं, ये लोग हैं। अब आपको इसमें से देखना है कि जो लोग आपके साथ रहते हैं उनमें से घर से लेकर ऐसे पिक्चर एक लाइन ड्रॉ करनी है। तो सबसे पहले है M Y my my means मेरा। G R A N D F A T H E R grandfather, my grandfather मेरे दादाजी। M Y my my means मेरा। G R A N D M O T H E R grandmother मेरी दादी। M Y my my means मेरा। F A T H E R father father means पिता, मेरे पिता। M Y my my means मेरा। M O T H E R mother mother means माँ, माई मदर मेरी माँ। M Y my my means मेरा। S I S T E R sister sister means बहन, मेरी बहन। M Y my my means मेरा। B R O T H E R brother brother means भाई, मेरा भाई। तो बच्चों अब आपको यहाँ पर पिक्चर दी गई है हाउस की भी और यहाँ पर पीपल लोग भी बने हुए हैं। अब आपको बताना है कि इनमें से कौन लोग आपके साथ साथ रहते हैं। तो आपको यहाँ से अब आप एक लाइन ड्रॉ करनी है जो आपके साथ में रहते हैं, ठीक है। अगर आपके दादाजी आपके साथ रहते हैं तो आप ऐसे लाइन ड्रॉ करके दादाजी पे करेंगे। जिसके साथ जिसके दादाजी रहते हैं वो ग्रैंडफादर को, ग्रैंडफादर मीन्स दादाजी, वो दादाजी को ऐसे लाइन हाउस से दादाजी तक ऐसे लाइन खींच के लेके जाएंगे। और जिनके घर में दादी जी रहती हैं, ग्रैंड मदर रहती हैं, वो इस तरह से लाइन लेके जाएंगे, ओके। और फादर, फादर पापा भी आपके साथ रहते हैंगे तो आप ऐसे लाइन फादर के साथ लेके जाएँगे। मदर मदर भी साथ में रहती है हमारे घर में, हमारे साथ रहती है तो वो ऐसे मदर में लेके जाएँगे लाइन। और सिस्टर, जिसके घर में बहन होगी, अगर बहन भी साथ में रहेगी, ये सिस्टर और ब्रदर भाई, और जिसके भाई भी रहता होगा तो वो इस तरह से टिक करेंगे। अब जिनके घर में मदर और फादर और ब्रदर और सिस्टर, ग्रैंड पेरेंट्स, बहुतों के ग्रैंड पेरेंट्स पेरेंट्स साथ में रहते हैं और बहुतों के नहीं रहते हैं, तो जिसके ग्रैंड पेरेंट्स यानी ग्रैंड फादर और ग्रैंड मदर रहते हैं वो इस तरह से टिक अपनी लाइन ड्रॉ करेंगे। और मदर और फादर तो रहते, मदर तो रहती हैं, फादर भी, मदर फादर भी साथ में रहते ही हैं, तो आप ऐसे लगाएँगे। और जिसके सिस्टर होगी वो छोटे सिस्टर में लगाएगा, जिसके ब्रदर होगी वो छोटे या बड़े जो भी भाई होंगे आप उसमें लगाएँगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको हाउस से grandfather, grandmother, my father, my mother, my sister, my brother, हम आपके इसमें जो जो आपके घर में आपके साथ रहते हैं आप उनमें टिक लगाएँगे, इस तरह से लाइन ड्रॉ करेंगे जिस तरह से मैंने खींची। Okay, now T R A C E trace, trace mean छापना, T H E the, the means the, N U M B E R S numbers, numbers means number जो आपके लिखे हुए one two three, O N on number में संख्या भी होता है, O N on, on means पर, T H E the, the means the, D O T T T E D dotted, dotted means ये बिंदु जैसे आपको मिले हुए हैं, L I N E S lines, बिंदु जो बिंदु वाली जो लाइंस बनी है, रेखाएँ बनी है आपकी डॉटेड, उनमें आपको क्या करना है, trace the numbers on the dotted line. अब जो बिंदु करके आपकी लाइंस बनी हुई हैं जिनमें डॉट बने हैं, छोटे छोटे बिंदु बने हैं, तो उनमें क्या करना है, आपको नंबर को ट्रेस करना है, छापना है इस तरह से, ठीक है। तो सबसे पहला है हमारा ओ एन ई वन, तो हमारा ये नंबर बना हुआ है, तो हम इस तरह से ऐसे लिखेंगे ओ, इस तरह से नंबर के ऊपर ऐसे पेंसिल चढ़ाएंगे one, okay, O N E one. इस तरह से अब two, T W O two, तो हम ऐसे जैसे आपकी लाइन आ, आप, आपकी आती जा रही है डॉटेड जो लाइंस हैं उनके ऊपर आप ऐसे टू लिखिए। Now three, T H R E E three, तो आप ऐसे करिए T H R E E three, ये डॉटेड लाइन है। Now four, F O U R, F O U R four, तो इस तरह से फोर के ऊपर जो डॉटेड लाइन ऐसे बनाइए four, okay. Now F I V E five, तो इस तरह से फाइव पे करिए F I V E five. Now S I X six, तो सिक्स पे करिए आप six. Okay, now तो ये आपका है trace the numbers on the dotted lines. आपको डॉटेड लाइन दी है, बिंदु बिंदु से लाइन पे बनी हुई है, इन पे आपको पेंसिल चढ़ानी ऊपर से ट्रेस करनी है, छापनी है। तो one two three four five six इस तरह से आप करिए। Now H O W how, M A N Y many, how many means कितना, P E O P L E people, people means लोग, L I V E live, live means रहना, I N in, in means में, Y O U R your, your means तुम्हारा, H O U S E house, house means घर। How many people live in your house, आपके घर में कितने लोग रहते हैं। W R I T E write, write means लिखना, H E R E here, write here, यहाँ लिखिए। अब आपसे पूछा है कि आपके घर में कितने लोग रहते हैं, ठीक है। आप नॉर्मली किसके मम्मी पापा होते हैं, छोटा भाई होता है, बड़ी भाई होती है, किसी के चार भी हो सकते हैं, किसी के तीन भी हो सकते हैं, किसी के ग्रैंड पेरेंट्स भी साथ में होते हैं, फाइव सिक्स। तो आपके घर में जितने भी फैमिली, फैमिली मेम्बर हैं, जितने लोग आपके घर में रहते हैं, आपको यहाँ पर लिखना है। मान लीजिए किसी के घर में रहते हैं फाइव, ठीक है, आपकी दादी रह सकती हैं, मम्मी पापा हो सकते हैं, आपका छोटा भाई हो सकता है, बड़ा भाई हो सकता है। तो इस तरह से, तो जिसके घर में जितने मेंबर होंगे, जितने लोग रहते हैं, आप उतने ही यहाँ पर नंबर लिखिए। मैंने जैसे अगर किसी घर में फाइव रहते हैं तो इस तरह से फाइव लिख सकता है। तो लिखा five, P E O P L E people, people means लोग, L I V E live, live means रहना, I N N in means में, M Y my, my means मेरा, H O U S E house, house means घर। Five people live in my house, पाँच लोग मेरे घर में रहते हैं। तो आपसे पूछा है, ये मैंने ऐसे ही बताया एग्जांपल फॉर एग्जांपल, जैसे किसी के घर में फाइव रहते हैं तो ऐसे फाइव लिखे, किसी घर में फोर भी रह सकते हैं, किसी के घर में थ्री भी हो सकते हैं, और किसी में किसी के जॉइंट फैमिली हो सकती है तो वहाँ ज़्यादा रह सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर लिखिए, आपसे पूछा है, ठीक है। आप, आप अपने मेंबर, फैमिली मेम्बर काउंट करिए, देखिए आपके घर में कौन-कौन आपके साथ रहता है और आप यहाँ पर लिखिए। Now sing. Jack in the box sits on still, won't you come out? Yes I will. J A C K Jack, I N N T H E the, B O X box, Jack in the box, S I T S sits, S O so, S T I L L still, sits so, so still, W O N apostrophe T won't, Y O U C O M E come, O U T out, won't you come out? Y E S S I W I L L will, yes I will. तो ये सिंग, इसको सिंग करो कह रहा है, गाओ, गाओ कह रहा है आपसे। Jack in the box sit, Jack in the box sit so still, won't you come out? Yes I will. तो ये आप करिए अपना, ये है आपका फोर्थ चैप्टर का वर्क। नाउ अब आपका fifth, come to the fifth page, next page. Now J O Y, J O I N join, join means जोड़ना। T H E the, the means the. D O T T E D dotted, dotted means बिंदु जो है इस तरह से बिंदु। L I N E S lines, lines means line, पंक्ति। जॉइन द डॉटेड लाइंस। अब आपको जो ये बिंदु वाली पंक्तियाँ हैं, बिंदु से बनी हुई डॉटेड है, इनको आपको ज्वाइन करना है। पहले इनको ज्वाइन करिए। देखिए जिस तरह से कर्व बना है आपका, इस तरह से यहाँ पर है, इस तरह से डॉटेड लाइन के ऊपर ही आप इसको ऐसे करिए। फिर ये सेकंड वाला है, ऊपर से नीचे की लाइन में लाते रहिए। फिर थर्ड है इस तरह से, फिर ये है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है नीचे, इस तरह से आपको इसमें पेंसिल चढ़ानी, डॉटेड लाइन्स है ना, तो इनमें आपको ऐसे पेंसिल चढ़ानी है। इन डॉटेड के ऊपर आपको ऐसे ऐसे पेंसिल चढ़ानी है, जिस तरह से मैं चढ़ाती जा रही हूँ इस तरह से आप ये डॉटेड लाइन जो है इनके ऊपर ऐसे ही पेंसिल चढ़ाइए, ठीक है, इस तरह से। नाउ नेक्स्ट डॉटेड लाइन के ऊपर इस तरह से। नाउ ये सर्कल है आपका, ये, ठीक है। यहाँ से ऊपर से अब स्टार्ट करेंगे इस तरह से, और ये डॉट में वैसे मिलाएंगे। और इस तरह से इसको भी करिए, डॉटेड लाइन के ऊपर ऊपर इस तरह से मिलाइए इनको, ठीक है। इस तरह से फिर आपको यहाँ पर लिखना है and W R I T E write. यहाँ पर भी आपको जो अल्फ़ाबेट आपके बने हैं डॉटेड लाइन से, उनके ऊपर फिर आपको पेंसिल चलानी है। देखिए ये बी, ये आपका क्या है, बी है। Okay, now this is C, और ये राउंड कर्व है, इस तरह से बनाइए कर्व, इस तरह से ऊपर से लेते हुए इस तरह से बनाएंगे। इसको भी आप यहाँ से स्टार्ट करेंगे लेना और फिर पूरा ऊपर तक ले जाएंगे, ये रहा इस तरह से ये भी है। तो ये आपका बना ए, कैसे क्या बना ये आपका ए।
ए ऊपर से नीचे आएगा। इस तरह से आप इस तरह से पहले कर्व जो बन रहा है आपका ऊपर से लेके इसको नीचे ले जाइए, यहाँ यहाँ मिलाइए, फिर ये लाइन आप लेके आइए ऊपर से नीचे ऐसे, ठीक है। इस तरह से यहाँ भी है ए ए ए, आपको यहाँ पर क्या बनना सीख रहा है ये ए, ये रहा। इस तरह से यहाँ पर करिए, फिर ऊपर से ये लाइन नीचे लाइए, इस तरह से ऐसे करिए और ये बनाइए इस तरह से। ये अभी देखिए इस तरह से लेके आइए और यहाँ जाइए और ये देखिए। फिर नेक्स्ट है ये करिए और इसको ऐसे बनाइए, ठीक है। ये नेक्स्ट है हमारा, इस तरह से करिए और इसको करिए, ये रहा। तो आपके ये बना A A A, read R E A D read, A B C right A A A. तो ये आपका बना ए ए ए बी सी। तो इस तरह से आप इसको करिए। Okay, hope you all do your work and do your work very neat and clean.